हेलो एवरीवन, मैं हूँ lokendrasingh और आज हम देखेंगे NCERT history class 8th का fifth chapter when people rebel 1857 and after. ये उसका सेकंड पार्ट है। A mutiny become a popular rebellion. देखिए, शासन और प्रजा के बीच बीच में कुछ मतभेद हो जाना ये कोई नई बात नहीं है, ये मतलब कॉमन सी बात है। बट कभी-कभी लड़ाई झगड़ा मतभेद इतने बढ़ जाते थे कि ये बड़े नंबर पे मतलब एक विशाल लड़ाई के रू-, रूप ले लिया करते थे। उसी के बारे में इसमें बताया गया हुआ है। देखिए, 1857 का जो रिवोल्ट है वो नॉर्दर्न पार्ट मतलब इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट से स्टार्ट हुआ था और ईस्ट इंडिया कंपनी के 100 साल बाद, 100 साल बाद ये एक बड़े स्तर पे एक रिबेलियन हुआ था। मतलब सौ, जब उन, जब उन्हें लगभग लगभग 100 साल हो गए थे तब उनको ये एहसास हुआ कि हम आ, मतलब गुलाम हैं अंग्रेज़ों के, तब जाके उन्हों-, उन्होंने रिबेली, रिबेलियन करा था। और ये स्टार्ट हुआ था मेर-, मेरठ से। सिपाहियों ने कई जगह इंडिया के कई सारे जगहों पर यह रिबेलियन करा था, बट इसकी शुरुआत हुई थी मेरठ से। और कुछ जो रिबेलियन थे वो सोचा करते थे कि ये वर्ल्ड दुनिया का सबसे बड़ा मतलब नाइनटीन सेंचुरी का सबसे बिगेस्ट रिवॉल्ट है। From Meerut to Delhi 8 April 1857 को बरक्कापुर में एक यंग सोल्जर था जिसका नाम था मंगल पांडे। उसने अपने, आ, सीनियर्स पर मतलब जो ऑफिसर हैं उस, उन पर अटैक कर दिया था। फिर, आ, फिर इस जुर्म में उसको फांसी दे दी गई थी। उसके कुछ दिन बाद ही और जो सिपाही हैं उन्होंने ड्रिल करने से मना कर दिया था मेरठ में ही, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था क्योंकि जो गन है और जो कार्टिलेज है उसमें काऊ और पिग का मतलब गाय और सुअर का, सुअर की कोटिंग हुई है, सु-, गाय, गाय के और सुअर के मांस की कोटिंग हुई है। फिर उसके बाद 85 सिपाहियों को नौकरी से निकाल दिया था और उन्हें 10-10 साल की जेल कर दी थी, क्योंकि उन्होंने अपने सीनियर के जो ऑफिसर हैं उनका, उनको रिफ-, मतलब उनका बात नहीं मानी थी, उनकी आज्ञा नहीं मानी थी। और ये जो बात है ये है 9 मई 1857 की। जो रिस्पॉन्स था बाकी के जो इंडियन सोल्जर्स ने मेरठ ने करा था, मेरठ में करा था, वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था, मतलब उससे पहले से कई कई ज़्यादा इफेक्टिव था। और 10 मई को जो इंडियन सोल्जर हैं उ-, उ-, उन्होंने मेरे, मेरठ की जेल में अट-, अटैक कर दिया था और जो ज-, अ, कैदी बंद हैं, इंडियन कैदी बंद हैं, उनको रिलीज़ कर दिया, मतलब उनको आज़ाद करवा दिया था। और जो ब्रिटिश ऑफिसर हैं उन, उन पर अट-, अटैक करा और कई सारे ब्रिटिश ऑफिसर्स को मार डाला था।
फिर इंडियन ने उन्हों की जो जो अंग्रेज़ लोग उनकी सारी गन, गोला बारूद अप, उन्होंने अप, अपने कब्ज़े में कर लिया था और उनकी सारी प्रॉपर्टी को जला दिया था, जो भी अंग्रेज़ों की प्रॉपर्टी थी। और उन्होंने एक प्रकार से फिरंगी मतलब जो अंग्रेज़ लोग हैं उनके उनके ख़िलाफ़ एक पूरा युद्ध ही छेड़ दिया था। बस प्रॉब्लम ये थी कि <clears throat> कि अगर अंग्रेज़ मतलब चले गए फिर उसके बाद इंडिया का शासन कौन करेगा। बट उनकी इच्छा थी कि इंडिया का जो शासन है वो मुग़ल एम्परर बहादुर शाह ज़फ़र ज़फ़र ही करेंगे। इंडियन के जो सिपाही हैं वो मेरठ से दिल्ली के लिए रवाना हो गए दस मई को, और अर्ली मॉर्निंग पे ये खबर फैल गई कि सिपाही आ रहे हैं। फिर वहाँ पर भी ये जो लड़ाई है काफ़ी फैल गई दिल्ली में भी, और दिल्ली में भी कई सारे ब्रिटिश ऑफिसर्स मारे गए और उनकी सारी आर्म्स हैं, हथियार हैं, गोला बारूद हैं, उनको अपने कब्ज़े में ले लिया और उनकी सारी बिल्डिंगें जला दी। ये सब होने के बाद वहाँ पर सिपाही रेड फोर्ट के पास मतलब लाल लाल किले पर सब इकट्ठे हो गए, क्योंकि उन्हें बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र से मिलना था। और जो बहादुर शाह ज़फ़र ज़फ़र हैं वो मेंटली रेडी नहीं थे, मतलब अरे कि अंग्रेज़ों से अंग्रेज़ों की पावर का सामना करने के लिए। और वहाँ पर उन्होंने मेरठ के जो सिपाही उन्होंने बहादुर शाह ज़फ़र को अपना लीडर मतलब अपना घोषित कर दिया वहीं पर ही कि अब आप ही संभालो। देखिए बहादुर शाह ज़फ़र ने जो सिपाही मेरठ से आए थे उनकी बात मान ली, वो रेडी हो गए कि ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद वो शासन करेंगे। फिर उन्होंने बहादुर शाह ज़फ़र ने आ, इंडिया के जो जितने भी राजा हैं, जितने भी प्रांत हैं, उन सबके जो सबके राजाओं को चिट्ठी लिखी और उन्होंने ऐसा कहा कि अब हमें ईस्ट इंडिया कंपनी मतलब अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़नी। और ये छोटी सा स्टेप ये बहुत आ, मतलब बड़े बहुत बड़ी स्टेप बड़ी स्टेप थी और इससे काफ़ी प्रभाव पड़ा। ईस्ट इंडिया कंपनी के आने से पहले मुगल्स का ही शासन था, मतलब ज़्यादातर हिस्से में मुगल्स शासन किया करते थे। और जो कई सारे छोटे छोटे राजा हैं, जो कई सारे प्रांते हैं जो जो राज किया करती थी on the behalf of the Mughal ruler, मतलब मुगल्स के नाम पर वो लोग राज किया करते थे। उन्होंने सोचा कि अगर मुग़ल शासन दोबारा से आएगा तो उन्हें अब दोबारा से अब अपनी टेरिटरी मतलब अपनी जो ज़मीन है वह उन पर राज करने का दोबारा से मौ, मौका मिल जाएगा। ब्रिटिश को इसकी उम्मीद नहीं थी कि इतना बड़ा मैटर हो हो जाएगा, क्योंकि इसकी जो शुरुआत है वो हुई थी मे मेरठ में सिपाहियों को ट्रेनिंग देते टाइम उन्होंने बंदूक और कार्टिलेज जो भी उनका ट्रेनिंग के टाइम भी यूज़ करते हैं उस उस पर सुअर और गाय के मांस की कोटिंग थी, तो इस बात से लड़ाई हुई थी और ये बढ़ते बढ़ते इस मुकाम पर पहुँच गई। आ, इसको बड़ा रूप दिया बहादुर शाह ज़फ़र ने, क्योंकि बहादुर शाह ज़फ़र में आ, का सपोर्ट मिलने के बाद तो ये और बड़े स्तर पर पहुँची, क्यों क्योंकि जब छोटे इंसान को बड़े इंसान का सपोर्ट मिल जाता है तो वो मतलब और जान में जान आ जाती है। The rebellion spread. देखिए जब ब्रिटिश के हाथ से दिल्ली का कंट्रोल गया तो ये मतलब लगभग लगभग एक हफ्ते तक कोई लड़ाई झगड़ा किसी प्रकार की मतलब रिबेलियन नहीं हुआ। बट खबर पहुँचने में, खबर फैलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। फिर उसके बाद से दोबारा से रिबेलियन स्टार्ट हो गया। एक के बाद एक रिबेलियन स्टार्ट हो गया, मतलब रिबेलियन के बाद रिबेलियन, रिबेलियन के बाद रिबेलियन, धीरे धीरे ऑल ओवर इंडिया में फैल गया। दिल्ली, कानपुर, लखनऊ, मतलब जो सिपाही हैं, जो मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी में सिपाही हैं, वो लोग तो रिबेलियन करते थे, लड़ाई झ-, मतलब लड़ाई झगड़े पर उन्होंने कर दिया था। इसके साथ ही जो आम लोग हैं, जो मतलब किसी नॉर्मल लोग हैं, सिंपल पीपल हैं, सिंपल लाइफ जी रहे हैं, उन्होंने भी अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ाई मतलब लड़ाई करने का इरादा कर लिया था। और जो नाना साहेब हैं, जो अडॉप्टेड सन है पेशवा बाजीराव के, वो कानपुर के पास रहा करते थे और उन्होंने अपने आप को पेशवा घोषित कर दिया और ये डिक्लेयर कर दिया कि वो गवर्नर हैं अंडर द बहादुर शाह ज़फ़र, मतलब बहादुर शाह ज़फ़र के अंडर में अब वो गवर्नर हैं। और लखनऊ में जो सन है वा, वाजिद अली शाह, वाजिद अली शाह को उन्होंने लखनऊ का अब नवाब घोषित कर दिया था। और जो हज़रत बेगम हैं, उन्होंने भी अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। और इसी के साथ झांसी की झांसी की रानी भी आई, उन्होंने भी अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ी, जिसमें इनका साथ दिया तात्या टोपे ने, जो कि नाना साहेब के जनरल थे, नाना साहेब के सेनापति थे। और इसके साथ ही मध्य प्रदेश के मंडला रीजन में रानी अवंतीबाई लोधी हैं, इन्होंने इन्होंने भी अपने चार हज़ार सिपाहियों के साथ अंग्रेज़ों से लड़ाई लड़ी थी। इंडियंस के सामने अब ब्रिटिश की संख्या जो थी बहुत कम थी। अब वो धीरे धीरे क्या हो रहा था, वो धीरे धीरे अपनी कई सारी बैटल्स मतलब कई सारी जंगें धीरे धीरे हार हारते जा रहे थे। और जो इंडियन है वो मतलब कन्विंस हो चुके थे ऑलमोस्ट कि अब जो ब्रिटिश का राज्य है वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। तो इससे और बाकी के लोग प्रभाव हुए, तो और कुछ लोगों ने मतलब आ, मतलब और लड़ लड़ने के लिए और आ गए और सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब हो गई अवध में। फिर छः अगस्त को 1857 में एक टेलीग्राम भेजा गया, जो कि कर्न, एक कर्नल ने भेजा था कि ब्रिटिश को कि अब जो है सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब हो गई है, जो लोग बाग हैं, क्राउड है, वो ब्रिटिश के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ रहे हैं और जो ज़मींदार हैं वो भी ईस्ट इंडिया कंपनी के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं।
अब कई सारे लीडर्स और आए लड़ाई लड़ने के लिए। फॉर एग्ज़ाम्पल के तौर पर अहमदुल्ला जो कि एक मौलवी हैं फैज़ाबाद के, आ, मतलब उन्होंने एक भविष्यवाणी करी कि अब जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का जो शासन है, अंग्रेज़ लोग हैं, उनका ख़त्म होने वाला है। और वो भी अपनी टीम के साथ लखनऊ पहुंच गए ब्रिटिश से लड़ने के लिए। और दिल्ली में भी लार्ज मतलब बहुत सारे गाज़ी इकट्ठे हो गए अंग्रेज़ों से लड़ाई लड़ने के लिए। बख्त खान जो कि एक सोल्जर हैं बरेली के, वो भी अपनी टीम के साथ, वो भी अपनी टीम के साथ दिल्ली पहुंच गए अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए। और इसी के साथ जो बिहार के पुराने ज़मींदार हैं, ओल्ड ज़मींदार हैं, कुंवर Singh, ये भी अपनी टीम के साथ मतलब अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए रेडी थे और ये भी अपनी टीम के साथ वहाँ पहुँच गए लड़ाई लड़ने के लिए, आज़ादी हासिल करने के लिए। The company fight backs. अब देखिए इतना सब कुछ होने के बाद कंपनी ने इसका बदला लिया और इंडियंस पर जो जो कि रिबेलियन थे उन पर पलटवार किया। जो जो भी लोग थे जो आ, इन पर अटैक कर रहे थे, कंपनी ने उन उन पर धावा बोल दिया और इंग्लैंड से अपनी काफ़ी सारी टीम बुलवाई, जो भी इंग्लैंड से और सारे सिपाही बुलवाए और जो इनके जो भी सेंटर थे, रिवॉल्ट सेंटर थे, जहाँ पे ग्रुप डिस्कशन करते थे, टीम थी, वहाँ पर इन्होंने अटैक करा और दिल्ली को दिल्ली को वापस अंग्रेज़ों ने अपने कब्ज़े में ले लिया 1857 सितंबर में। और जो मुग़ल एम्परर हैं बहादुर शाह ज़फ़र, उन पर केस केस चलाया कि आपने ये इतना सारा लड़ाई झगड़ा कर पा कर, करवाया है और उनको जीवन भर के लिए आजीवन कारावास आजीवन कारावास की सज़ा दी। और बहादुर शाह ज़फ़र और उनकी वाइफ थी बेगम ज़ीनत महल को रंगून के, जो कि अभी म्यांमार में रंगून के जेल में भेज दिया था अक्टूबर 1858 में। लेकिन बहादुर शाह ज़फ़र की डेथ हो गई थी वहाँ पर 1862 में, चार साल बाद ही। अंग्रेज़ों ने दिल्ली को अपने कंट्रोल में कर लिया था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि अब लड़ाई पूरी पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है। इसके कुछ टाइम के बाद भी लड़ाई चलती रही। जो रिबेलियन थे वो अपनी लड़ाई जा, जारी रखा उन लोगों ने। अंग्रेज़ों ने लखनऊ को अपने कंट्रोल में कर लिया था 1858 में। अंग्रेज़ों ने 1858 जून में रानी रानी लक्ष्मीबाई को भी मार दिया था और ऐसा ही हुआ था रानी अवंतीबाई के साथ भी, उन्होंने उन अंग्रेज़ों ने उन्हें भी मार दिया था। लेकिन तात्या टोपे हैं जो सेंट्रल इंडिया में रहकर गोरिल्ला वॉर करते रहे, जो ट्राइब हैं, जो आदिवासी लोग रहते हैं, उन उनका सब उनके सपोर्ट में लड़ाई लड़ते रहे। लेकिन एक साल बाद 1859 अप्रैल में उन्हें भी मार दिया गया अंग्रेज़ों के द्वारा।
पहले जैसे जैसे अंग्रेज़ों से लड़ाई जीत जीत रहे थे तो हमारा जो प्रोत्साहन है वो बनाया बना हुआ था, जो हिम्मत थी बनी हुई थी, लेकिन धीरे धीरे ब्रिटिश जीतने लगे थे। धीरे धीरे जो जीत है ब्रिटिश के पास जा जाने लगी तो बाकी रिबेलियन की भी हिम्मत हिम्मत टूटने लगी और कई सारे आम लोगों ने जो रिबेलियन है उनका साथ छोड़ दिया था। <clears throat> और और ब्रिटिश भी इनकी जो लॉयल्टी है, इनकी लॉयल्टी जीतने की कोशिश कर, करने लगे थे। वो ये अनाउंस करने लगे थे कि जो कोई भी व्यक्ति है अगर अपने आप को सरेंडर कर दे अंग्रेज़ों को, यदि उन्होंने किसी को मारा नहीं और अपने आप को सरेंडर कर दे तो हम उनकी ज़मीनें वापस दे देंगे और वो जो अपनी ज़मीन में जो भी करना चाहें वो दोबारा से कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद भी अंग्रेज़ों ने मतलब वादा किया था कि किसी को नहीं मारेंगे, किसी को कुछ नहीं करेंगे, बट इसके बावजूद भी उन्होंने सैकड़ों लोगों को आ, मतलब सैकड़ों लोगों को फांसी पर इन पर केस चलाया और फांसी फांसी पर भी उन पर लटकाया। आफ्टरमैथ, देखिए 1859 में ब्रिटिश ने ऑल ओवर इंडिया को अपने कंट्रोल में कर लिया था, लेकिन वो नहीं चाह रहे थे जो पुराने रूल्स रेगुलेशन है उन्हीं रूल्स रेगुलेशन सेम पॉलिसीज़ के साथ वो इंडिया में रूल करें। वो इसमें कुछ चेंजेस लाना चाह रहे थे। तो कुछ जो चेंजेस करे थे ईस्ट इंडिया कंपनी ने, वो उसकी कुछ लिस्ट दी हुई है। 1858 में एक न्यू एक्ट पास हुआ जिसमें ये पावर थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी की जो सारी पावर हैं वो ब्रिटिश क्राउन के पास आ जाएं, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी अब ऑल ओवर इंडिया को अपने कंट्रोल में नहीं कर पा रही थी। उस न्यू एक्ट में ये हुआ कि अंग्रेज़ों ने a member of British cabinet, मतलब एक मंत्रिमंडल बनाया और वहाँ पर इन्होंने अपॉइंट करा secretary of state for Indian, मतलब एक पोस्ट बनाई, एक सेक्रेटरी की पोस्ट जो इंडिया के सारे मैटर्स पर उन्हें एडवाइस दे। और एक the governor general of India given the title, मतलब वाइस रॉय का जो टाइटल है वो अब गवर्नर गवर्नर जनरल ऑफ मतलब इंडिया कहा गया उसको। और इस तरीके से धीरे धीरे अंग्रेज़ों ने फिर से ऑल ओवर इंडिया को अपने कंट्रोल में कर लिया था। सेकंड पॉइंट है ऑल द रूलिंग चीफ, मतलब जितने भी शासक हैं उन्हें ये ऐसा आश्वासन, मतलब ऐसा उन्हें उन्हें मनाया गया कि आगे से उनकी ज़मीनों पर कभी भी कब्ज़ा नहीं किया जाएगा और उन्हें उनकी ज़मीन पर जिस प्रकार से खेती कर रहे हैं, जिस प्रकार से जो भी कर रहे हैं, उन्हें उन उन्हीं को अपने हिसाब से कर सकते हैं, चाहे वो उनके इंक्लूडिंग अडॉप्टेड सन ही क्यों ना हो। मतलब उनसे किसी भी प्रकार से किसी बहाने से उनकी ज़मीन अब छीनी नहीं जाएगी। बस उन्हें एक काम करना हो, होगा कि जो ब्रिटिश क्वीन है उनको मतलब उनकी अधीनता को स्वीकारना पड़ेगा, मतलब आ, उन्हें मानना पड़ेगा कि सबसे ऊपर जो है वो ब्रिटिश क्वीन है। और इंडियंस इसके लिए राज़ी भी हो गए थे। इंडियन ने ऐसा मान लिया था, इंडियन रूलर ने, कि अब हम उनके सबॉर्डिनेट हैं।
नेक्स्ट है कि ब्रिटिश ने मतलब जो ईस्ट अब अब जो अंग्रेज़ शासन आ गया था उन, उन्होंने अभी डिसाइड करा कि इंडियन सोल्जर्स की हम कमी करेंगे, हमारी जो आर्मी है, टीम है पुलिस में, उसमें इंडियन सोल्जर्स की कमी करेंगे और यूरोपियन सोल्जर्स को बढ़ाएँगे। और ये भी डिसाइड करा गया कि अब जो रिक्रूट सोल्जर हो रहे हैं वहाँ से अवध अवध, बिहार और सेंट्रल इंडिया और साउथ इंडिया से साउथ इंडियन की बजाय अब गोरखा, सिख और पठान को रिक्रूट किया जाएगा ब्रिटिश की आर्मी के लिए। और जो मुस्लिम्स की प्रॉपर्टी थी उन पर अंग्रेज़ों ने अपने आ, सी कब्ज़ा कर लिया। उनका ऐसा मानना था कि जो रिबेलियन हुआ है सबसे बड़ा कारण यही है। फिफ्थ पॉइंट है, ब्रिटिश ने अब ऐसा डिसाइड करा कि जो भी इंडियन अपने हिसाब से पूजा पाठ करते हैं, जो कस्टम्स होते हैं, रिलीजियस होते हैं, किसी भी धर्म का और उनकी किसी भी सोशल प्रैक्टिस का हम सम्मान करेंगे। और सिक्स्थ पॉइंट में है कि ब्रिटिश ने ऐसा डिसाइड करा कि अब लैंडलॉर्ड और ज़मींदार हैं, अब उनकी मतलब हड़पने के बजाय बल्कि उन्हें प्रोटेक्शन देंगे, उनकी ज़मीन ज़मीनों को सिक्योरिटी देंगे। अब यहाँ से न्यू फेज स्टार्ट हुआ eighteen fifty 1857 के बाद से। The Khurda uprising a case study. देखिए जैसा 1857 में हुआ था, इतना लड़ाई झगड़ा 1857 का रिवोल्ट हुआ था, ऐसा ही एक 1817 में हुआ था, वो है उसी का नाम है khudra uprising, तो उसी के बारे में दिया हुआ है। देखिए खुर्दा एक उड़ीसा में एक प्रांत था छोटा सा, जहाँ पे कुछ ज़िले थे, कुछ गाँव वगैरह थे, उसका ये पूरा मैटर है। वहाँ का वहाँ वहाँ पर खुर्दा में एक राजा था बीरा किशोर देव। बीरा कुश बीरा किशोर देव के पास कम से कम चार आ, मतलब कुछ जगहें ही थी और जो जगन्नाथ टेंपल है उस उसका जो पूरा कंट्रोल था वो पूरा आ, बीरा किशोर के कंट्रोल में था। बट कुछ पॉलिटिकल इकोनॉमिकल प्रेशर के कारण इस ये बीरा किशोर को अपने जो राइट्स हैं, जो जो अपनी ज़मीनें हैं, जो जो उसके हक़ की ज़मीनें थी, वो उसको कुछ प्रेशर के कारण मराठाओं को सौंपनी पड़ी थी, जो मराठा मराठा थे। लेकिन जो इसका सक्सेसर था, मतलब बेटा बेटा था मुकुंद देव, वो इस बात से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रहता था कि यार हमारी ज़मीन है, ये मराठाओं के पास कैसे जा सकती है। लेकिन इसको एक अपॉर्चुनिटी दिखी दिखी थी अपनी ज़मीन, अपना जो हक है, जो प्रॉपर्टी वो वापस लेने की। जब एंग्लो एंग्लो और मराठा वार हुआ था, मतलब जब अंग्रेज़ और मराठा मराठाओं की लड़ाई हुई थी, तो ये अंग्रेज़ों के पास एक ऑफ़र लेके पहुँचे कि हम आपका भैया साथ देंगे मराठाओं के ख़िलाफ़। मतलब अंग्रेज़ों के पास पहुँचे कि मराठाओं के ख़िलाफ़ हम आपको सपोर्ट करेंगे, इसके बदले में आप हम हमें हमारी ज़मीन दे देना, बाकी का जो हो आप ले आप ले रख लेना अपने पास। लेकिन अंग्रेज़ों ने उड़ीसा को 1803 में मतलब 1803 में अपने कंट्रोल में लेने के बाद उनकी बात को रिजेक्ट कर दिया। मतलब उन, उन्होंने कुछ कोई कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाया कि हम आ, मतलब आपको अपनी ज़मीन वापस करेंगे कि नहीं करेंगे। बट इसका इम्पैक्ट ये पड़ा, इसके साथ जो अदर जो राजा थे वो दूसरे राजाओं के साथ मिलकर और सीक्रेटली जो मराठाज हैं उनके साथ इन्होंने जो मतलब सीक्रेटली कुछ कुछ जो मरा मराठाओं के बैक सपोर्ट पर हैं उनके साथ मिलकर इन्होंने अपनी टेरिटरी को और मंदिर को पॉलिटिकली हासिल करने का ट्राई करा। बट कुछ टाइम के बाद इन्हें वो सफलता तो मिल गई थी अंग्रेज़ों से अपना मंदिर हासिल करने आ, करने मंदिर हासिल करने के लिए। वो जगन्नाथ टेंपल को अपने कंट्रोल में करने के बाद अंग्रेज़ों ने बोला कि हाँ ठीक है ले लो ये वाला मंदिर, बट इसका तुम्हें वन टेंथ हमें एज अ टैक्स के रूप में देना पड़ेगा। और इसकी शुरुआत यहाँ से हुई और ये धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते 1817 में इसने एक विशाल लड़ाई का रूप ले लिया था। मेजॉरिटी जो ज़मीन है वो अभी भी अंग्रेज़ों के पास ही थी। और अंग्रेज़ लोग क्या करते थे, अंग्रेज़ लोगों ने क्या करा इसके बाद जो ज़मीन अंग्रेज़ों के अंडर में थी उन पर बहुत ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए, इतना टैक्स लगा दिए कि उन्हें जो आम लोग हैं उन्हें पे करना भी काफ़ी मुश्किल हो रहा था। फिर 1805 से लेके 1817 तक बहुत सारे गाँव के वासी हैं जो गाँव छोड़कर जाने लगे थे। मतलब अब क्योंकि टैक्स इतने बढ़ा दिए थे, वहाँ का रहना उनको वहाँ पर रहना टैक्स पे करना बहुत मुश्किल हो रहा था। इसके बावजूद भी अंग्रेज़ों अंग्रेज़ों ने मतलब किसी प्रकार का डिस्काउंट, किसी प्रकार का मतलब दया भावना की बात नहीं रखी, टैक्स और ऊपर से बढ़ाते गए। यहाँ तक कि जब आपदा आ जाती थी किसी प्रकार की बाढ़, नेचुरल क्लाइम मतलब नेचुरल नेचुरल डिज़ास्टर टाइप में किसी किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आती थी, इस पर भी ईस्ट इंडिया कंपनी जो अंग्रेज़ लोग हैं मतलब उन्हें किसी प्रकार का टैक्स में डिस्काउंट नहीं करते थे, तब भी उतना ही टैक्स उनसे वसूला जाता था। एक हेरिडिटी कमांडर होता है, मतलब जैसा जिसके पापा सेनापति हैं उस, उसका बेटा भी सेनापति बनेगा, तो ये वाला सिस्टम था। तो जो हेरिडिटी मिलिट्री कमांडर था जिसका नाम था जगल बंधु विद्यार महाप्रताप ब्रह्माभर राय, जिसको बक्सी नाम से भी जाना जाता था। वो मतलब उसकी ऐसी कंडीशन आ गई जब अंग्रेज़ों ने अपने कंट्रोल में करा था कि उसको मतलब He had affected become a beggar, मतलब उसको मतलब भिखारी, मतलब उसको भिखारी बना दिया था अंग्रेज़ों ने कुछ टाइम के बाद, और मतलब इतनी वर्स्ट कंडीशन कर दी थी। और इसके अलावा और जो नई नई रूल्स रेगुलेशन लाए थे अंग्रेज़ लोग, तो उन्होंने सिचुएशन को और ख़राब कर दिया था। आ, ए देखिए, पहला तो ये है अंग्रेज़ों ने वहाँ पर सिल्वर मतलब चांदी के सिक्के जारी किए। बी दूसरा उन्होंने कहा कि भैया जो टैक्स जमा करोगे, मतलब अब नए नई करेंसी के रूप में ही टैक्स जमा करना पड़ेगा, मतलब जो पुराने पुरानी करेंसी के रूप में नहीं करना है, एक ये प्रॉब्लम थी। और तीसरी तीसरी ये प्रॉब्लम थी कि जो फूड हैं, जो खाने पीने के आइटम है, वो काफ़ी महंगे हो गए थे। और उन्होंने जो उड़ीसा में नमक बनाते थे जो लोग, तो अंग्रेज़ों ने इस इस पर मोनोपोली भी कर ली थी। अब मतलब जो नमक बनाते थे वो लोग वो लोग बेचारे बेरोज़गार हो गए। और चौथा था कि जो कलकत्ता के जो कलकत्ता में जो ज़मीनें हैं, लो, लोकल ज़मींदारों की ज़मीनें बेच दी गई। इससे इससे क्या हुआ, जो कलकत्ता के लोग हैं वो उड़ीसा उड़ीसा में आ गए और उड़ीसा की जो सिचुएशन और ज़्यादा वर्स्ट हो गई पहले से। अब देखिए ट्वेंटी नाइन मार्च को अठारह सौ सत्रह में पाइक्स ने पुलिस स्टेशन पर अटैक कर दिया और जो भी उनकी अंग्रेज़ों की संपत्ति थी और उसको भी लूट कर ले गए। लगभग लगभग उस अटैक में सौ से ज़्यादा लोग मारे गए। पाइक मतलब होता है कि जो एक्स सर्विस मैन होते हैं, मतलब उसे उस टाइम वहाँ की भाषा में पाइक पाइक्स कहा जाता था। तो आ, और बाकी के जो ज़मींदार हैं रेवट से, उन्होंने भी पाइक्स पाइक्स का फुल सपोर्ट करा। और आ, इसी के साथ साथ इस मतलब और इससे और मोटिवेट हुए बाकी के जो आसपास के एरिया हैं, बाकी के आसपास के जो आ, आम लोग बाग हैं जो अंग्रेज़ों से परेशान थे, वो भी मोटिवेट हुए और लड़ने के लिए। और 1817 में जो बक्सी था, जो अपना मिलिट्री कमांडेंट था, बक्सी ने क्या करा, लगभग लगभग दस हज़ार पाइक्स के साथ अटैक कर दिया और मुकुंद मुकुंद देव टू को एज अ रूरल मतलब एज अ राजा डिक्लेयर कर दिया। और उस लड़ाई झगड़े में पाइक्स का सपोर्ट करने वाले जो पाइक्स के सपोर्ट करने वाले बहुत लोग थे, जिनमें से जो जगन्नाथ जगन्नाथ मंदिर के मंदिर भी शामिल थे उसमें, वो जगन्नाथ मंदिर के जो पुजारी होते हैं वो लोग भी इसमें शामिल थे। सिचुएशन को अंग्रेज़ों ने अपने हाथ से निकलता देखा तो अंग्रेज़ों ने क्या करा, वहाँ पर उस एरिया में मार्शल लॉ लगा दिया। मार्शल लॉ के तहत वहाँ के राजा को और उसके सन को दोनों को बंदी बना लिया गया और साथ ही जो बक्सी है, बक्सी ने कोशिश की बक्सी ने कोशिश की कटक और खुदरा के बीच में जो उनका कम्युनिकेशन उसको रोकने की। और ये जो आ, मतलब ये रिवॉल्ट है, ये रिवॉल्ट सदर्न सदर्न इंडिया में और northern western part of Orissa, मतलब वो सदर्न उड़ीसा में और northern western part of Orissa में फैल गया। और साथ ही साथ अंग्रेज़ों ने एक ब्रिटिश को सेंड करा जो कि मेजर जनरल था मार्टिनडेल, उसको इसलिए भेज भेजा था ताकि वो ये पाइक्स को क्लियर करे वहाँ, मतलब उस एरिया को पाइक फ्री एरिया बना दे। तो इसके साथ साथ बक्सी को पकड़ने की काफ़ी कोशिश की की गई, बक्सी को अरेस्ट करने के लिए, उसको पकड़ने के लिए इनाम भी घोषित कर, करा गया। बट कुछ टाइम के बाद कई पाइक्स मारे भी गए और धीरे धीरे अंग्रेज़ों ने जो पूरा कंट्रोल है लगभग लगभग अपने हाथ में कर लिया था। कई सारे पाइक्स तो इसमें मारे गए थे, लेकिन जो बक्सी था, बक्सी अभी भी ज़िंदा था और साथ में लड़ाई को जारी रखा उसने बक्सी बक्सी ने, जो कि राजा ऑफ कुजंग, मतलब कुजंग के जो राजा थे उनके साथ लड़ाई को जारी रखा। आ, कब तक जारी रखा? 1825 तक। 1825 में बक्सी ने अपने आप को सरेंडर कर दिया और सरेंडर करने के बाद और जो ब्रिटिश लोग हैं वो भी थोड़े से, अंग्रेज़ लोग हैं वो थोड़े से पोलाई पोलाइट हो गए, मतलब थोड़ी उनमें प्रेम भावना की प्रेम भावना की फीलिंग आई थोड़ी बहुत। फिर उन्होंने क्या करा कि वहाँ के जो नमक है, नमक के नमक की कीमतों में कमी करी और जो रेवेन्यू सिस्टम है उस, उसको भी थोड़ा सा सॉफ्ट बनाया। और जो भी the son of king Khudra, मतलब जो खुदरा के राजा हैं, खुदरा के राजा के जो बेटे हैं रामचंद्र देव थ्री, उनको पुरी जाने के लिए अलाउ कर दिया कि ठीक है जा सकते हो। और जगन्नाथ टेंपल के लिए उन्होंने twenty four thousand twenty four thousand भी दिए उसके देख रेख के लिए। मतलब ये <clears throat> और इसका इम्पैक्ट है ऑल ओवर, मतलब उड़ीसा के बाहर ही, उड़ीसा के आसपास की जगह पर भी काफ़ी काफ़ी बड़ा। ये चैप्टर अब कंप्लीट होता है।